नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yah Kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, सरकार द्वारा असंगठित क्षेत्रों के श्रमिक के विकास के लिए कई सारी योजनाओं का आरंभ किया जा रहा है। दोस्तों, यहाँ पर आज की इस वीडियो में हम ऐसी एक योजना से संबंधित जानकारी प्रदान करेंगे जो कि मध्य प्रदेश सरकार ने आरंभ की है। दोस्तों, इस योजना का नाम है मुख्यमंत्री जन कल्याण संबल योजना। अब दोस्तों, ये योजना जो है ये बहुत पहले ही चालू कर दिया गया था, बट यहाँ पर जो ये योजना है इसमें बहुत सारी फेरबदल हुए हैं एंड यहाँ पर इस योजना का नाम भी बदल दिया गया है। तो उससे यहाँ पर आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताऊँगा इस योजना के बारे में एंड यहाँ पर जो ये इस योजना का नाम बदल करके जन कल्याण योजना रख दिया गया है, इसके क्या उद्देश्य है, इसमें आपको क्या दूसरा अलग लाभ देखने के लिए मिलेगा, इसकी क्या विशेषताएं हैं, पात्रता क्या है, महत्वपूर्ण दस्तावेज क्या है एंड यहाँ पर अगर आप इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर कैसे कर सकते हैं। तो उससे पर वीडियो काफ़ी मज़ेदार एंड नॉलेजफुल होने वाला है। तो उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दें। चैनल पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस आपके ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जन कल्याण योजना के तहत असंगठित क्षेत्र के लोगों को सभी सरकारी योजनाओं का लाभ पहुंचाने के लिए लोगों को जन कल्याण संबल कार्ड उपलब्ध कराए गए थे। दोस्तों, अब प्रदेश के सभी असंगठित श्रमिकों को एक naya savera card उपलब्ध कराने का निश्चय किया गया है, जो कि उन्हें इससे पहले प्रदान किए गए संबल कार्ड के स्थान पर दिया जाएगा। अब दोस्तों, यहाँ पर घबराने की कोई बात नहीं, अगर आपने यहाँ पर संबल कार्ड भी नहीं बनवाया था तो ऐसे में यहाँ पर आपको जो ये जो नया कार्ड बनने वाला है सवेरा कार्ड, ये भी आपको दिया जाएगा। ऐसा नहीं कि अगर आपने संबल कार्ड नहीं बनवाया तो आपको ये कार्ड नहीं मिलेगा। दोस्तों, इस naya savera card को अब आधार कार्ड से लिंक किया जाएगा और साथ ही लाभार्थी के आधार कार्ड का नंबर भी उसमें दिया हुआ होगा। हालांकि इस योजना में पुराने कार्ड बदलने का फैसला इसलिए लिया गया है क्योंकि इस पुराने कार्ड में पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की फ़ोटो लगी हुई है, जिसे इस कार्ड में से हटा दिया गया है।
G three J D H B Y U.
दोस्तों, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री जी के द्वारा संबल योजना को रीलॉन्च कर दिया गया है। मंगलवार को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने, यानी कि मई के टाइम का मैं ये बात बता रहा हूँ, ये अभी का बात नहीं है। शिवराज सिंह ने यहाँ पर इस मुख्यमंत्री जन कल्याण योजना को लॉन्च करते हुए कहा कि यह योजना गरीबों को उनके जन्म के पहले और मृत्यु के बाद तक फ़ायदा पहुंचाती है। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम सभी भारतवासी कोरोना महामारी से जूझ रहे हैं, ऐसे में लोगों की ज़िंदगी में सहारा देने वाली संबल योजना गरीब लोगों, श्रमिकों के लिए लाभकारी साबित होगी। अब दोस्तों, संबल योजना के तहत प्रदेश सरकार बारहवीं कक्षा में अधिकतम अंक लाने वाले पाँच हज़ार छात्रों को तीस हज़ार रुपये का पुरस्कार देगी। यहाँ पर समझने वाली बात यही है कि अगर आप यहाँ पर बारहवीं में अच्छा अंक लाते हैं और पूरे एमपी में आप पाँच हज़ार लोगों के अंदर रहते हैं तो ऐसे में यहाँ पर आपको तीस हज़ार रुपये का पुरस्कार मिलेगा। यह योजना कम आय वाले परिवार को मदद करके आरंभ की गई है। दूसरी संबल योजना के तहत राज्य की कोई गरीब महिला किसी शिशु को जन्म देगी तो जन्म देने से पहले चार हज़ार और जन्म देने के बाद बारह हज़ार रुपये उनके खाते में भेजे जाएंगे।
मध्य प्रदेश से बाहर फंसे एक लाख पाँच हज़ार श्रमिकों के खाते में सरकार ने यहाँ पर पहले भी मई के टाइम में ही यहाँ पर दस करोड़ पचास लाख ट्रांसफ़र किए थे। प्रत्येक मजदूर के खाते में यहाँ पर एक हज़ार रुपये भेजे गए थे। दोस्तों, इस योजना के तहत राज्य के असंगठित क्षेत्रों के श्रमिक मजदूर लाभार्थियों को उपलब्ध कराए जाने वाले कार्ड के माध्यम से केंद्रीय और राज्य स्तर पर चलाई जाने वाली कुछ योजनाओं के लाभ प्राप्त होते हैं, जिनकी बहुत बड़ी सूची है जो कि आपको यहाँ पर देख सकते हैं और अगर आप इसे पढ़ना चाहें तो पॉज करके पढ़ भी सकते हैं। अब यहाँ पर हम वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं और बात करते हैं कि यहाँ पर अगर आप नया सवेरा योजना के अंतर्गत ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो जिसके लिए आपको यहाँ पर क्या-क्या दस्तावेज देने होंगे। दोस्तों, यहाँ पर जो आवेदक है वो मध्य प्रदेश का स्थायी निवासी होना चाहिए। ऐसे व्यक्ति जो कि मध्य प्रदेश के हैं और गरीबी रेखा से नीचे आते हैं और इसके प्रमाण के लिए उनके पास बीपीएल कार्ड भी होना चाहिए। उसके अलावा यहाँ पर आपके पास आधार कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, मोबाइल नंबर एंड यहाँ पर एक पासपोर्ट साइज फोटो, अगर आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स भी अवेलेबल हैं, यहाँ पर आप एलिजिबल हैं, तो ऐसे में यहाँ पर आप इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो और आपको ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों, अगर आप इस योजना के अंतर्गत Online form apply करना चाहते हैं तो जिसके लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपली आप लोगों को लिंक पे टैप करना है। लिंक पे टैप करने के बाद आप लोगों के सामने लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। लॉगिन करने के लिए आपको ऊपर लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यूज़र नेम और पासवर्ड डालकर लॉगिन करना होगा। अगर आपका यहाँ पर अकाउंट नहीं है तो ऐसे में आपको अकाउंट क्रिएट कर लेना होगा। इसके बाद यहाँ पर श्रमिक पंजीयन हेतु आवेदन की पहचान की पुष्टि आधार ई के वाई सी से करे एक विकल्प आपको दिखाई देगा, तो सिंपली आप लोगों को उसी ऑप्शन पर टैप कर देना है। इस विकल्प पर क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने एक फॉर्म खुलेगा। इस फॉर्म में आपको अपनी समग्र आईडी और कैप्चे कोड आदि सब कुछ डालना होगा। इसके पश्चात समग्र से आवेदन का विवरण प्राप्त करें के बटन पर क्लिक करना होगा एंड जिसके बाद आपका इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन अप्लाई हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको इस योजना के अंतर्गत फॉर्म अप्लाई करने में कोई भी प्रॉब्लम आता है तो नीचे कमेंट करिएगा, हम आपकी पूरी मदद करने की कोशिश करेंगे।
F Y W six U H nine D.
दोस्तों, यहाँ पर अगर आप इस योजना के अंतर्गत फॉर्म अप्लाई करने के बाद अपने पंजीकरण की स्थिति देखना चाहते हैं तो जिसके लिए आपको इसके आधिकारिक वेबसाइट पर फिर से जाना है एंड यहाँ पर आपको दिखाई देगा पंजीयन की स्थिति जांचे का ऑप्शन, तो उस लिंक पर आपको टैप करना है एंड यहाँ पर आपको नौ अंकों की अपनी समग्र आईडी डालकर सदस्य की जानकारी देखे लिंक पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद आपके सामने पंजीकरण की स्थिति ओपन हो जाएगी एंड यहाँ पर आप ईजिली अपने पंजीकरण की स्थिति भी चेक कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बता दिया कि कैसे आप यहाँ पर मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई जा रही naya savera yojana 2021 के अंतर्गत फॉर्म अप्लाई करके लाभ ले सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।